हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं new N S two hundred versus new Bajaj Pulsar R S two hundred. दोस्तों इस वीडियो में हम दोनों बाइक के बारे में डिटेल में बताने वाले हैं, दोनों का मैं आपको डिटेल कंपैरिजन देने वाला हूं। मतलब आज की जो वीडियो है दोस्तों आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर दोस्तों आप ये दोनों बाइक के बीच में डिटेल कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, ताकि दोस्तों आपको सारी चीज़ें डिटेल में पता चल सके और बाद में आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। ठीक, तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं N S two hundred versus R S two hundred. अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है, कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं, हमारे पास पैसा कितना है। जितना हमारे पास पैसा है, जितना हमारे पास बजट है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों R S two hundred ex showroom price आती है लगभग one lakh seventy four thousand, एक लाख चौहत्तर हज़ार रुपये। एन एस दो सौ आती है दोस्तों लगभग one lakh fifty four thousand, एक लाख चौवन हज़ार रुपये। बात करूँ मैं दोनों के ऑन रोड प्राइस के बारे में, दोस्तों आर एस आ रही लगभग दो लाख सात हज़ार रुपये, एन एस आ रही दोस्तों लगभग एक लाख पचासी हज़ार रुपये। दो लाख सात हज़ार और एक लाख पचासी हज़ार, मतलब दोनों में अभी भी जो है ना आपको लगभग बीस हज़ार रुपये के आसपास का मोटा माटी जो है प्राइस डिफरेंस देखने को मिलता है। ठीक, चलिए कंपैरिजन में आते हैं। सबसे पहले फ्रंट लाइट में आते हैं। ये आप देखेंगे दोस्तों फ्रंट में सबसे पहले दोनों में आपको जो एलईडी डीआरएल लाइट है दोस्तों आपको इसमें देखने को मिलेगा। दोनों की जो एलईडी डीआरएल लाइट है भाई बहुत ज़्यादा अच्छी है। ठीक, मेन लाइट में दोस्तों एनएस में आपको ना फुली एलईडी लाइट आपको देखने को मिलता है, लेकिन आरएस में आप लोगों को डुअल हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट आपको इसमें देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी बड़ा जो डिफरेंस है दोस्तों आपको मिलेगा। देखिए एनएस में आपको फुली एलईडी लाइट मिल रहा है और आरएस में आपको डुअल हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट आपको देखने को मिलती है। तो कहीं ना कहीं दोनों की लाइट बहुत ज़्यादा अच्छी है, बट एनएस में थोड़ा एडवांस लाइट है, आरएस में थोड़ी पुरानी लाइट है, बट आरएस की जो लाइट है वो भी बहुत ज़्यादा ब्राइट है। देखिए ब्राइटनेस में यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, दोनों ही बाइक बहुत ज़्यादा ब्राइट निकल कर आती है, दोनों की लाइट की जो परफॉर्मेंस आपको बहुत तगड़ी मिल जाती है। तो लाइटिंग परफॉर्मेंस जो है आपको दोनों की बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। ठीक, चलिए बाकी आप बताइएगा दोनों में किसको अच्छा लग रहा है लाइट। और हाँ, टनल सिंगल लैम्प दोनों में आपको एलईडी देखने को मिलेंगे, दोनों के टनल सिंगल लैम्प बहुत अच्छे जो है हमें इस बाइक पे देखने को मिल जाते हैं। ठीक, चलिए आते हैं फ्रंट सस्पेंशन में। पहले आप टनल सिंगल लैम्प मैं आपको ऑन भी कर देता हूँ, ये देखिए कुछ इस टाइप के टनल सिंगल लैम्प आपको इसमें दोनों में मिलेंगे, दोनों के सेम है। अब आते हैं फ्रंट सस्पेंशन में। भाई फ्रंट सस्पेंशन में एकदम मेजर डिफरेंस है। देखिए आरएस में ना आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है, बट एनएस में ना दोस्तों आपको जो है ना यूएसडी यानी कि अप से डाउन सस्पेंशन देखने को मिलता है। तो ये एक आपको फर्क देखने को मिलेगा। दोनों में आपको 180 सौ अस्सी के आसपास का टायर साइज देखने को मिलता है। ब्रेकिंग में आते हैं, देखिए ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में दोस्तों दोनों में ना आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलेगा। जो एबीएस है जो कि दोनों में आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को मिलता है। अगर बात कर ले प्लेट साइज के बारे में तो दोनों में आपको 300 हंड्रेड एम एम, तीन सौ एम एम के आसपास की जो डिस्क प्लेट है वो आपको दोनों बाइक में देखने को मिलेगी, यानी कि दोनों का जो डिस्क प्लेट है दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा बेहतरीन और बहुत अच्छा मिलता है। दोनों में आपको डुअल पिस्टन कैलिपर देखने को मिलेंगे। दोनों की जो परफॉर्मेंस है भाई आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलती है। कंपनी ने जो है परफॉर्मेंस मतलब ब्रेकिंग परफॉर्मेंस दोनों में अच्छी मिलती है, बट आरएस की थोड़ी सी अच्छी क्योंकि आरएस में बाइब्रेट मिलते हैं और अपनी जो है एनएस जो है इसमें फिलहाल बाइब्रेट नहीं आते हैं। अब चलते हैं इंजन की तरफ। देखिए इंजन तो दोनों का ऑलमोस्ट सेम है, दोनों में आपको one double nine point five C C का liquid cooled four stroke S O C single cylinder engine आपको दोनों में देखने को मिल जाता है। बात करें दोस्तों पावर एंड टॉर्क के बारे में, आपको बता दूं दोनों ही बाइक 24.5 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 18.7 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको दोनों बाइक में देखने को मिलेगा, यानी कि दोनों बाइक का जो पावर एंड टॉर्क भी आपको बहुत तगड़ा देखने को मिल रहा है एंड दोनों की जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलती है। ठीक, दोनों में आपको छह गियर मिलेगा, दोनों में आपको लिक्विड कूल इंजन मिलेगा, दोनों बाइक में आपको नॉर्मल वेट मल्टी प्लेट क्लच देखने को मिल जाते हैं। दोनों bike E twenty B S six norms के साथ में आती है। और दोस्तों देखिए आर एस को थोड़ा सा ये एडवांटेज होता है, वो फेयरिंग बाइक है, एन एस जो है नेकेड बाइक है, तो थोड़ा सा आर एस जो है ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस कर सकती है as compare to N S two hundred. बाकी परफॉर्मेंस में नो डाउट दोस्तों दोनों का लेवल बहुत ऊपर है, दोनों बाइक का जो परफॉर्मेंस है हमें बहुत ही तगड़ा और बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। ठीक, दिल्ली चलिए बात कर लें अब दोनों के दोस्तों माइलेज प्लस परफॉर्मेंस के बारे में। देखिए दोनों बाइक का माइलेज बहुत तगड़ा है, दोनों बाइक आपको लगभग फोर्टी चालीस के आसपास का माइलेज ऑफर कर देती है। दोनों बाइक में दोस्तों आप लोगों को जो है ना जीरो टू हंड्रेड में आर एस को दोस्तों लगभग लगते हैं nine point two second, N S को लगते हैं लगभग दस सेकेंड। आर एस की टॉप स्पीड थोड़ा ज़्यादा है one forty five kilometre per hour, N S की लगभग one thirty five kilometre per hour. R S दोस्तों फेयरिंग आती है, फेयरिंग की वजह से विंड ब्लास्ट के अगेंस्ट वो बहुत अच्छा वर्क करती है और विंड ब्लास्ट के अगेंस्ट इतना अच्छा काम करती है जिस वजह से उसकी जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है वो हमें काफ़ी बेहतर देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि वो हवा को ज़्यादा इजिली काट सकती है। अब आते हैं रियर प्रोफाइल में दोनों की दोस्तों। देखिए मैं आपको टेल लाइट दिखाता हूँ। दोनों की जो टेल लाइट है दोस्तों हमें एलईडी देखने को मिलती है। दोनों की जो टेल लाइट है कंपनी ने बहुत प्रीमियम दिया है, बट यहाँ पे दोस्तों मुझे ना आरएस की एलईडी टेल लाइट थोड़ा सा आउटडेटेड लगती है, कंपनी को अपग्रेड करना चाहिए। हालांकि टेल लाइट दोनों की बहुत अच्छी है बट अपग्रेड की जरूरत है, हालांकि अपग्रेड की तो भाई दोनों को जरूरत है। रियर में दोनों में आपको ना वन थर्टी सेवेंटी का टायर साइज देखने को मिलता है। रियर में दोनों में आपको दो सौ तीस एम एम वाले डिस्क प्लेट मिलते हैं। दोनों में आपको रियर में नाइट्रो मोनोशॉक सस्पेंशन आपको मिलेंगे। ठीक है, दोनों को सस्पेंशन क्वालिटी अच्छी है। दोस्तों आरएस में ना आपको भाई देखिए यहाँ पे सस्पेंशन जो क्वालिटी थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है एज कंपेयर टू एनएस। बहुत सारे लोग सोचते हैं सेम है बट एनएस की थोड़ा ज़्यादा बेहतर है। ठीक, बाकी यहाँ पे आपको जो है ब्रांडिंग भी मिल जाती है, बैचिंग मिल जाती है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सीट में दोनों में आपको नॉर्मल स्प्लिट सीट आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं दोस्तों स्पीडोमीटर की तरफ। यहाँ पे बड़ा कंपेरिजन है।
दोस्तों आर एस में आपको आज भी जो है एनालॉग विद डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपको एनालॉग विद डिजिटल मीटर देखने को मिलता है। इसमें आपको जो फीचर है, आपको काफ़ी सारे जो फीचर है आपको देखने को मिलेंगे। जैसे सबसे पहले टेकोमीटर है, यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर है, स्पीडोमीटर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, ठीक है। डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर भी कंपनी ने दे ही दिया है। और यहाँ पे आपको एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, लो फ्यूल वार्निंग लाइट है, सर्विस रिमाइंडर है, low oil indicator, engine check indicator, engine temperature, fuel reserve indicator, ये सारे फीचर आपको मिलेंगे। दो स्विचेज जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को जो है कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब यार स्पीडोमीटर ठीक ठाक है और सारे फीचर देता है, बट ये थोड़ा फैंसी नहीं है, बस आप ये ज़रूर कह सकते हैं। स्विचेस में नॉर्मल वही पाँच स्विच वाले टर्न सिग्नल ऑन, इंजन के लिए सेल्फ स्विच आपको मिलेगा। अब चलते हैं भैया एनएस की तरफ। भाई साहब एनएस में तो कंपनी ने अपग्रेड ला दिया है। इसमें दोस्तों आपको ना फुली डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिलेगा। फाइनली बजाज ने देना शुरू किया। इसमें आपको ज़्यादा फीचर मिलेंगे एज कंपेयर टू आरएस, क्योंकि इसमें आपको सारे वो फीचर मिलते हैं जो आरएस में मिलता है, जैसे speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, gear indicator, ये सारे फीचर मिलेगा। देखिए दो चीज़ ना इसमें एक्स्ट्रा है, एक तो इसमें नेविगेशन मिल जाता है और दूसरा इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाता है। ये दो चीज़ दोस्तों हमें इसमें एक्स्ट्रा देखने को मिलती है as compare to R S two hundred. बाकी सारी चीज़ें सिमिलर है, बाकी सारी चीज़ें आपको सेम देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे एक चार्जिंग पॉइंट भी मिलता है जो कि आपको फिलहाल आर एस में नहीं मिलेगा। आप कह सकते हैं तीसरा नंबर ये भी आपको अपडेट यहाँ पे मिल जाता है। बाकी स्विचेस में ऑलमोस्ट सेम आपको मिलेगा। बात करें डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, आर एस की सीट है आठ सौ दस एम एम और एन एस की है दोस्तों लगभग आठ सौ पाँच एम एम। आर एस की है दोस्तों लगभग तेरह litre fuel tank capacity, N S की है बारह लीटर, एन एस का वेट है one fifty eight K G, R S का वन डबल सिक्स के जी के आसपास का। तो ये दोस्तों दोनों का डिटेल कंपैरिजन हो गया। बात आती है कि भाई आपको दोनों में लेनी कौन सी चाहिए। देखिए भाई मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपको दोस्तों लुक चाहिए, लुक मतलब बाइक लगे आपकी तगड़ी, तो आपको आर एस के साथ में जाना चाहिए। अगर आपको लुक नहीं चाहिए, एकदम प्रैक्टिकल बाइक चाहिए, तो you can go for N S two hundred. बाकी दोस्तों अब आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप दोनों में कौन सी बाइक ले रहे हैं और कौन सी बाइक आप लेना चाहते हैं। सो उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी हुई। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।